तो FanCode ECS Malta T ten league का सिक्सटी फर्स्ट और सेकंड मैच, गोजो जल्वी versus Gozo, GZZ versus GOZ, दोनों टीम्स के बीच जो खेला जाएगा मैच उसके प्रीव्यू स्टार्स एनालिसिस आपको सामने लेकर आया हूँ। तो दोस्तों वीडियो एंड तक पूरा देखिए, आपके लिए पूरे इन्फॉर्मेटिव होने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको welcome कर रहा हूँ आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। उसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, अभी ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ग्रैंड लीग टीम्स के लिए आप अभी टेलीग्राम ज्वाइन करें। यहाँ पर मैच की बात करेंगे, देखिए दोस्तों कल दोपहर डेढ़ बजे एक मैच होगा, साढ़े तीन बजे दूसरे मैच होने वाले हैं। मैच कहाँ पे होगा? सेम वेन्यू है, मरसा स्पोर्ट्स क्लब मरसा में। हल्की सी बारिश के चांसेस है, जैसे कि पिछले दो तीन दिन पहले आ, बारिश के कारण दोस्तों पूरे चार से लेकर आठ मैच यहाँ पर बंद हो गए थे। आठ नहीं दोस्तों छः मैच, तीन दिन की बात करें तो छः मैच होगा। छः नहीं दोस्तों, हर दिन चार मैच होते हैं, तो दो दिन की बात करें तो आठ मैच यहाँ पर बैंड हुए थे क्योंकि आ, बारिश आ गए थे। तो यहाँ पर अगर आ, ऐसा कोई फर्दर न्यूज आए तो आपके साथ ऑब्वियसली टेलीग्राम पे शेयर करूँगा। जैसे कि हल्की सी बारिश के चांसेस आप देख रहे हैं, तो इधर यहाँ पर कुछ ऐसे ही रहने वाले हैं। पिच रिपोर्ट की बात करें, बॉलिंग फ्रेंडली है और एवरेज स्कोर की बात करें दोस्तों चौवालीस तक रहेगा, आ, क्योंकि यहाँ पर अभी एवरेज स्कोर बहुत ही मतलब बिलो फिफ्टी आ गए हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पहले इनिंग्स पर रन बन रहा है सिक्सटी से लेकर सेवेंटी तक, दूसरे इनिंग्स के टीम जो है चालीस रन के अंदर यहाँ पर ऑल आउट हो जा रहा है, तो इसलिए पर एवरेज स्कोर बहुत ही कम हो गया है। लेकिन पहला इनिंग्स का स्कोर आप सत्तर प्लस समझ के चलिए, सत्तर प्लस आसान के साथ बन सकते हैं। अभी दोस्तों आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए फोटो दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर ग्राउंड का सिचुएशन क्या है। देखिए आपको यहाँ पर डायरेक्टली फोटोज़ के ऊपर लेकर आया हूँ। पिच देखिए, सबसे पहले ड्रॉप इन पिच है, लेकिन दोस्तों ये वो वाला ड्रॉप इन पिच नहीं है जो ऑस्ट्रेलिया या फिर इंग्लैंड में इस्तेमाल किया जाता है। ये एक नॉर्मल सा ड्रॉप इन पिच है जिसके ऊपर बॉल उतना ज़्यादा बाउंस नहीं लेते हैं। अगर बाउंस लेते भी है तो वो बैट्समैन के जो नी लेवल है उसके अंदर ही रहते हैं दोस्तों। और बॉल टर्निंग की अगर बात करें, मतलब स्पिनिंग की बात करें, जो फिंगर स्पिनर होते हैं अपने फिंगर से थोड़ा सा स्पिन करा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उतना ज़्यादा स्पिन होने के चांसेस बहुत कम है। और बाउंड्री डायमेंशन की बात करें दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये मान लीजिए ग्राउंड है, पिच से लेके स्क्वायर बाउंड्री 62 मीटर्स के आसपास रहेगा, स्टेट 68 मीटर्स के आसपास यहाँ पर रहने वाला है। बड़ा बाउंड्रीज भी नहीं है, बाउंड्री छोटा ही रहेगा। तो प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए आपको यहाँ पर फोटो दिखा दिया। अभी हम चलते हैं स्टैट्स के ऊपर। दोस्तों आप बात करें दोनों टीम्स के लास्ट पाँच मैचेस की, देखिए GZZ की टीम पाँच खेले एक जीते, GOZ की टीम पाँच खेले दो जीते। तो रिसेंट स्टैट्स दोनों का लगभग सेम सेम ही है, आसपास है। और आज के मैच prediction क्या निकल कर आता है एक बार देख लीजिए। GZZ forty five percent winning chances, GOZ fifty five percent winning chances. तो थोड़ा सा जो है आपको GOZ team के जो प्लेयर्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि उनके रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया चल रहा है। अब दोस्तों दोनों टीम की प्रॉपर प्लेइंग सही एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर और प्लेयर स्टैट्स के बारे में बात करेंगे, मतलब रिसेंट में कौन से प्लेयर कैसे परफॉर्मेंस कर रहा है, जो कि आपके लिए टीम बनाने में बहुत मदद करने वाला है। GZZ की तरफ से बात करें, महबूब अली माइकल दियास के साथ ओपनिंग करने वाले हैं। देखिए दोनों ने ही बैटिंग में फ्लॉप चले, लेकिन महबूब महबूब अली जो है इन्होंने लास्ट मैच पर एक विकेट निकाले बॉलिंग करके। तो ये एक अच्छा बात है कि ये जो प्लेयर है ओपनिंग बैटिंग कर रहा है, साथ में बॉलिंग भी रेगुलर दो ओवर कर रहा है। दोनों ने जीरो पर आउट हुए और महबूब अली ने एक विकेट निकाले। नंबर तीन पर देखिए जिसन खान बारह रन बनाए लास्ट मैच पर, स्मॉल लीग पर आप ट्राई कर सकते हो। नंबर चार पर देखिए अदनान अनवर, इन्होंने भी स्मॉल लीग के लिए अच्छा हो सकता है, लास्ट मैच में चौदह रन बनाए। फाजिल रहमान इसी मैच के लिए कप्तानी के लिए बहुत बढ़िया चॉइस रहेगा अपनी टीम की तरफ से। पाँच नंबर पर बैटिंग करके लास्ट मैच में बत्तीस रन बनाए और बॉलिंग करके दोस्तों दो ओवर भी डाल सकते हैं। बिलाल खान ग्रैंड लीग के लिए बढ़िया पिक, बहुत ज़्यादा टी टेन खेलने का एक्सपीरियंस इनके पास है भी। Zero run zero wicket last match में, इसलिए दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए आप ट्राई करिए, अच्छा रहेगा। तलीब समराइज दो रन किए, उतना बढ़िया नहीं है क्योंकि नंबर सात पे बैटिंग कर रहा है और बॉलिंग करने का कोई चांसेस नहीं है। और इजाज अहमद की बात करें, विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर है दोस्तों, लेकिन एक विकेट कीपर होके बैटिंग कहाँ पे कर रहा है ये थोड़ा सा नोटिस करना चाहिए आपको, क्योंकि आपको ये भी देखना है कि दूसरे टीम का विकेट कीपर वो कहाँ पर बैटिंग करे, तभी आप फैसला कर पाओगे कि आप किसको लोगे। इन्होंने देखिए नंबर आठ पे बैटिंग करे, छः रन बनाए। शकीर अफरीदी दस रन किए, नंबर नौ पर आए। सवा अफरीदी एक रन विकेटलेस दो ओवर डाल सकते हैं। मजीद जावेद इन्होंने भी दो ओवर डाल सकते हैं, लास्ट मैच पर डाले भी, एक विकेट निकाले। तो इनमें से देखिए इस ग्यारह में से कौन कौन से प्लेयर आपकी टीम पर रहने वाले हैं। महबूब अली, जिसान खान, अदनान अनवर, फजल रहमान, साथ दोस्तों सवा अफरीदी और मजीद जावेद, ये छः प्लेयर में से आपको प्लेयर्स को चूज करना पड़ेगा। अब बात करें जियो जेट की, गौतम दत्ता ओपनिंग करने वाले हैं दर्शित पतनकर के साथ। गौतम दत्ता ने आठ एक आठ रन तीन मैच पर किए। एवरेज चॉइस होगा आपके लिए इस मैच में भी। आप ग्रैंड लीग के लिए अलग अलग कॉम्बिनेशन पर कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो इनको, क्योंकि ओपनिंग पे आ रहा है। दर्शित पतंकर दो रन बनाए सिर्फ, अच्छा चॉइस नहीं रहेगा। सेंथिल राज, तो यही आपको बताना चाह रहा था कि ये जो प्लेयर है कप्तान है, विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर रहेगा और बैटिंग कर रहा है वन डाउन, जो कि दूसरे टीम का विकेट कीपर है। आपको एक बार और दिखाना चाहूँगा, जो कि बैटिंग कर रहा है नंबर आठ पे, तो इसलिए ज़्यादा चांसेस वाले प्लेयर आपको यही लग रहा है, जो कि है सेंथिल राज, टीम का कप्तानी कर रहा है। चौबीस रन, एक रन, नौ रन तीन मैच पर बनाया। जोसमन पॉल्सन छब्बीस जीरो बाईस रन तीन मैच पर अच्छे इनिंग्स खेली दोनों में, तो ये ऑब्वियसली आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा इसी मैच पर। इंडिका पेरारा एक रन बारह रन पाँच नंबर पर बैटिंग करके बनाया। वासिम अब्बास की बात करें, टीम का एक अच्छा ऑलराउंडर है, कभी भी दो ओवर डाल सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में नहीं डाले। आठ रन विकेटलेस। अभिलाष कन्नाथेल तीन सत्रह ग्यारह रन बैटिंग में लगभग एवरेज चले। बॉलिंग की बात करें, दो विकेट एक विकेट तीन विकेट निकाले लास्ट दो मैचों में, तो वाइस कैप्टन से कैप्टन के लिए भी ये भी अच्छे चॉइस बन सकते हैं इसी मैच पर। डेमी स्टोन्ना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है क्योंकि लास्ट मैच पर रन नहीं बना पाए। आजी संटानी तीन मैच पर बॉलिंग करे दो दो ओवर करके, लेकिन विकेट सिर्फ लास्ट थर्ड लास्ट मैच में ही निकाला था, दो जीरो जीरो। उसके बाद स्टेवी रॉय तीन मैच पर, इनका भी देखिए सेम हाल है, इन्होंने लास्ट दो लास्ट जो मैच करे वहाँ पर दो विकेट निकाले, उससे पहले विकेटलेस चले गए थे। मोहम्मद रफ़ीक दोनों मैच पर बॉलिंग करके यहाँ पर लास्ट दो मैच में विकेटलेस गए। तो यहाँ पर जो है दोस्तों अजीज एंटोनी और स्टीवी रॉय ये दोनों मिलके दो दो ओवर करके डाल सकते हैं ऑब्वियसली, मतलब चार ओवर डाल सकते हैं दोनों मिलके। लेकिन मोहम्मद रफ़ीक का यहाँ पर दो ओवर डालने का चांसेस बहुत कम है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बेंच के ऊपर जो प्लेयर्स रहेगा उनके स्टेट्स भी यहाँ पर हमने जितना हो सके प्रोवाइड किया आपके लिए, आप देख सकते हो। अगर इनमें से कोई भी प्लेयर्स खेले तो आप उनकी स्टैट्स देख के यहाँ पर उनको पिक कर सकते हो। अभी बात करें जियो जेट की तरफ से कौन कौन से प्लेयर बेस्ट चॉइस रहेगा। देखिए दोनों ओपनर में से आप किसी एक को ट्राई करें, अगर दोनों को ड्रॉप भी कर दोगे तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए आप ट्राई करना, स्मॉल लीग पर दोनों को ड्रॉप करना कोई आ, मतलब टेंशन की बात नहीं होगी, ठीक ठाक रहेगा। संतिल राज, जोसमन पॉल्सन, वासिम अब्बास को आप थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो, डिफरेंशियल बन सकते हैं। अभिलाष कन्नाथेल, अजीत संटानी, स्टेवी रॉय, ये कुछ प्लेयर्स है जिन्होंने आपको इस मैच में जिता सकते हैं। अब देखिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की चॉइसेस। सबसे पहले स्मॉल लीग के लिए अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस की बात करें जो कि डिफॉल्ट और कॉमन रहने वाले हैं, महबूब अली, बिलाल खान, वासिम अब्बास, फाजिल रहमान। और ग्रैंड लीग चॉइसेस के बारे में बात करें, अभिलाष कन्नाथेल, सबब अफरीदी, स्टेवी रॉय, अजय संटनी, ये चार प्लेयर में से आप ग्रैंड लीग के लिए चूज करिए प्लेयर्स को रोटेशन करते हुए अलग अलग ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन पर। तो दोस्तों फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स ANALYSIS की बात। अभी हम चलते हैं ड्रीम इलेवन की तरफ, वहाँ पर एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे। लेकिन final grand league small league team के लिए आपको ऑब्वियसली अभी हमारा telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर है। तो दोस्तों आप अभी जाकर लिंक के ऊपर क्लिक करिए और हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। एक और तरीका है कि आपने target win fantasy league के टेलीग्राम पे सर्च करके भी वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। तो देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए आप अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन करिए। और अभी चलते हैं आपको एक डेमो टीम बनाकर दिखाने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर देखिए विकेट कीपिंग ऑप्शन पर सेंथिल राज और आई अहमद, दोनों में से सेंथिल राज सबसे इंपॉर्टेंट पिक। पता नहीं इनको क्यों लोगों ने मतलब पैंतालीस परसेंट लोगों ने पिक करके रखा है, तो यही सबसे डिफॉल्ट ऑप्शन रहेगा सेंथिल राज। बैटिंग सेक्शन की तरफ चले, पॉल्सन रहेगा, वासिम अब्बास, उसके साथ दोस्तों यहाँ पर हमने पिक करेंगे। आ, दूसरे टीम के लिए कोई भी यहाँ पर अच्छे बैटर्स नज़र नहीं आ रहा है। हमने अभी चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ, अनवर रहेगा, एम अली, एफ रहमान, एस अफरीदी, चार ऑलराउंडर्स जो कि है GZZ की तरफ से। अब बॉलिंग सेक्शन की तरफ चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर टी टेन में ऐसा ही टीम बनेगा। एंटनी रहेगा, कन्नाथेल, उसके साथ एम रफ़ीक को हमने थोड़ा सा डिफेंस में पिक किए, साथ में एक और प्लेयर रहेगा जो कि है बिलाल खान। कप्तान वाइस कप्तान की बात करें, जो सबसे बढ़िया कैप्टन के जो इस मैच में लग रहा है वह एम अली, साथ में बाईस का रन बनाने वाले हैं। एक तो यहाँ पर एफ रहमान भी ऑप्शन है, दूसरे यहाँ पर बिलाल खान भी ऑप्शन है, तो हमने जाएंगे यहाँ पर एफ रहमान के साथ। सेव करके प्रीव्यू आपको दिखाना चाहेंगे, प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर सेंथिल राज है विकेट कीपिंग ऑप्शन पे, वासिम अब्बास, जोस पॉल्सन दोनों रहेगा बैटिंग पे, रेहमान, एमाली, अनवार, एस अफरीदी चार रहेगा ऑलराउंडर्स पे, बिलाल खान, एंटनी, रफीक और कन्नाथिल ये चार प्लेयर्स रहने वाले हैं बॉलिंग सेक्शन पर। तो फिलहाल हमारे टीम का कप्तान कौन बने? एमाली, वाइस कप्तान रहने वाले एफ रहमान। आप ग्रैंड लीग के लिए ट्राई करें इसी कॉम्बिनेशन के साथ। सेंथिल राज वन डाउन आएगा, वासिम अब्बास बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, अनवार शाहिद यहाँ पर एस अफरीदी जो कि अच्छे ऑलराउंडर हैं दोनों, बिलाल खान या फिर उसके साथ एंटनी और रफीक, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के लिए। तो फिलहाल ये रहेगा आपके लिए एक डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन करिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।